क्या आपको पता है कि समुद्र में से तेल कैसे निकाला जाता है? तो सबसे पहले समुद्र की जमीन में एक मोटे स्टील पाइप को डाला जाता है, फिर इस पाइप में ड्रिल बिट को डालकर ड्रिलिंग शुरू की जाती है। फिर एक निश्चित गहराई तक ड्रिलिंग करने के बाद इस पाइप में एक और पाइप डाला जाता है, जिसे केसिंग पाइप कहा जाता है। इसके बाद इस पाइप में सीमेंट को पंप किया जाता है, जिससे दोनों पाइप के बीच में सीमेंट की लेयर बन जाती है। इससे पूरे स्ट्रक्चर को मजबूती मिलती है। फिर इसी प्रोसेस को दोहराया जाता है जब तक तेल ना मिले। फिर समुद्र की ओपनिंग पर ब्लोआउट प्रिवेंटर लगाया जाता है, जो हाई प्रेशर से निकल रहे तेल को कंट्रोल करता है और समुद्र में मिलने से रोकता है। अंत में एक और पाइप डाला जाता है, जिससे इस तेल को डिमांड के हिसाब से निकाला जाता है।